आज मैं आपके साथ मखाना रेवड़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। तो बहुत बढ़िया तैयार होता है, इस तरह का क्रिस्पी तैयार होता है और बिल्कुल इजी तरीके से बन जाता है। ये देखिए कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है। इसके लिए सबसे पहले हम तिल को रोस्ट कर लेते हैं। इसे कढ़ाई में डालते हैं, फ्लेम को मीडियम रखते हैं और दो से तीन मिनट का टाइम देते हुए इसे रोस्ट कर लेते हैं। जब इससे चटकने का आवाज़ आने लग जाए और इससे थोड़ा सा खुशबू आने लग जाए तिल के अंदर से तो ये बिल्कुल रोस्ट हो जाता है। अब ये बिल्कुल रोस्ट हो गया है, इसे हम निकाल लेते हैं। कढ़ाई वापस चढ़ाते हैं, एक चम्मच घी डालते हैं और मखाने को रोस्ट कर लेते हैं। बहुत कुरकुरा सा मखाना को तैयार करना है हमें तो दो से तीन मिनट का टाइम देंगे और ये हमारा मखाना रोस्ट हो जाता है। हमने हाई फ्लेम ही रख रखा है इसे तो हाई फ्लेम पे ये लगातार चलाते हुए बहुत जल्दी रोस्ट हो जाता है और बहुत बढ़िया रोस्ट हो जाता है। घी आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं और थोड़ा और भी कम भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इसे रोस्ट करके तैयार कर लेते हैं। जितना बढ़िया हमारा ये मखाना रोस्ट होगा, उतना बढ़िया हमारा रेबड़ी क्रिस्पी तैयार होगा। तो बस ये हमारा तैयार हो गया मखाना, इसे निकाल लेते हैं। अब हमें चीनी को, शक्कर को मेल्ट करना है। तो कढ़ाई वापस चढ़ाते हैं, हाफ़ टी स्पून हम उसमें घी डालते हैं और एक कप हम उसमें शक्कर पाउडर ऐड कर रहे हैं। आप चीनी भी ऐड सक, कर सकते हैं, मतलब साबुत शक्कर बिना पीसा हुआ। एक चम्मच हम उसमें पानी डाल देते हैं और ये बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है। पिसा हुआ पाउडर अगर आप शक्कर का डालते हैं तो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है हमारा शक्कर। और स्वाद के लिए इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर हमने ऐड किया है टू पिंच के करीब, और इसे मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट का टाइम देंगे, बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है और इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो जाएगा ब्राउन सा, तो ये बिल्कुल तैयार हो जाता है, बिल्कुल पानी पानी सा हो जाएगा। तो हमें इसमें फिर बाकी चीज़ों को ऐड करना है। तो देखिए ये बिल्कुल हमारा शक्कर मेल्ट हो गया है। अब इसके अंदर हम तिल को डालेंगे, जो तिल हमने भून के रखा है उसे डालेंगे। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया सा तैयार हो गया। इसे लगातार चलाते हुए ही करना है ताकि नीचे जले नहीं। अब इसमें हम तिल डाल दे रहे हैं, तिल को एक बार मिक्स करेंगे, उसके बाद इसके अंदर हम मखाने को ऐड कर देंगे। तो ये बहुत ही बढ़िया सा स्वीट रेसिपी हमारा तैयार हो जाता है। खासकर मकर संक्रांति के लिए एक हेल्दी सा रेवड़ी, बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं लगता है और खाने में बहुत बढ़िया लगता है। एक यूनिक सा रेसिपी है, आप इसे ज़रूर बनाएं और आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम बहुत इजी तरीके से इसे बनाना शेयर कर रहे हैं और बिल्कुल दो मिनट तीन मिनट का टाइम हम ले रहे हैं आपसे, और बिल्कुल ये पाँच से सात मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए ये बिल्कुल तैयार हो गया, हम इसे नीचे उतार लिए हैं। अब इसे ठंडा कर लेते हैं इस तरह से चलाते हुए और फिर इसे अलग-अलग कर लेंगे। तो ये बढ़िया सा हमारा मखाना रेवड़ी बिल्कुल फटाफट तैयार हो जाएगा। अभी इसे हम प्लेट में निकाल देते हैं और ये प्लेट में निकालते ही ये बिल्कुल ठंडा होने लग जाएगा। मौसम काफ़ी ठंडा है तो ये बिल्कुल फटाफट ठंडा हो जाता है। फिर आप जो थोड़ा सा जुट जाता है उसे आप अलग कर लीजिए और ये हमारा मखाना रेवड़ी बहुत ही बढ़िया सा तैयार हो गया। मीठा स्नैक्स तो आप इसे ज़रूर बनाएँ और आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल को अपना सपोर्ट दें, प्यार दें। बहुत बहुत धन्यवाद डियर फ्रेंड्स।